तो दोस्तों आज है 29 सितंबर 2021 और आज हम बात करेंगे कोल इंडिया की शेयर प्राइस के बारे में। दोस्तों जानेंगे हम इनके फंडामेंटल के बारे में और अंत में हम ये डिस्कस करेंगे कि हमें ये शेयर बाय करना चाहिए या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ले चलूँगा आपको क्रोम ब्राउज़र पे। यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे हम कोल इंडिया की चार्ट पैटर्न को पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सॉरी, यहाँ पे आज भी इस कंपनी ने लगभग साढ़े छः परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया। इसका अगर हम लोग पूरे वीकली चार्ट पैटर्न देखें तो बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न बनाया है। इनका रिटर्न भी बहुत ही अच्छा है, साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास का रिटर्न है। पूरी महीने का अगर इसका चार्ट पैटर्न देखा जाए दोस्तों तो पूरे महीने में इनके चार्ट पैटर्न का इशारा तो कुछ और ही दिखा रहा है, ऊपर की ओर दिखा रहा है, और पूरे महीने में इसने साढ़े उनतीस परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया। चलिए अब हम इसके छः महीने का चार्ट पैटर्न को देखते हैं, ठीक है। छः महीने में दोस्तों इस कंपनी ने शानदार रिटर्न किया, 38% के आसपास का रिटर्न। अभी हम इसका पूरे साल का चार्ट पैटर्न पहले देखेंगे, फिर इसके फंडामेंटल के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ इनका पूरे साल का चार्ट पैटर्न। पूरे साल का चार्ट पैटर्न है दोस्तों thirty seven point twenty four, almost thirty seven, साढ़े थर्टी सेवन के आसपास का शानदार रिटर्न है। तो दोस्तों इस कंपनी ने लगभग वेडनेसडे बारह मई, बारह मई से कंसोलिडेट जोन पे चल रहा है ये कंपनी। देखा जाए तो यहीं से चल रहा है, बट यहाँ पे बहुत डाउन गया था। उसके बाद दोस्तों इस कंपनी ने कंसोलिडेट जोन पे आ गया, ठीक है। और आते आते दोस्तों ये कंपनी लगभग एक सौ पैंतीस रुपये तक आया। उसके बाद दोस्तों ये कंपनी फिर से आगे बढ़ने लगा और आज ये कंपनी दोस्तों वन एटी फाइव रुपीज़ का हो गया है। और इसका चार्ट पैटर्न अगर आप देखेंगे तो बहुत ही शानदार चार्ट पैटर्न है, ये ऊपर जाने की ओर इशारा कर रहा है, ठीक है। तो हम इसका फाइनेंशियल ईयर के बारे में थोड़ा सा जानकारी हासिल करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखते हैं जून 2021 का इनका रिपोर्ट यहाँ पे है। रेवेन्यू भी यहाँ पे ठीक ठाक दिख रहा है आपको। ये रहा इनका रेवेन्यू। इनका रेवेन्यू 23.29 TCR बता रहा है, 36.96% अप जा रहा है। इनका नेट इनकम जो है बावन परसेंट से ज़्यादा चल रहा है। नेट प्रॉफिट मार्जिन 11.28% के आसपास, मतलब कुल मिला के देखा जाए तो यहाँ पे ठीक ठाक ही चल रहा है इनका जो फाइनेंशियल ईयर है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इस शेयर को, क्या ये शेयर बाय करना चाहिए या नहीं। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये शेयर बहुत ही अच्छा इशारा करते हुए नज़र आ रहा है। तो इस वक्त तो ये शेयर stoploss के साथ में बिल्कुल बाय करना चाहिए। ये बहुत ही अच्छा मौका है, ये आपको बहुत ही कम समय में ढेर सारा पैसा कमा के दे सकता है। तो इस शेयर को लेके आपकी क्या राय है दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, धन्यवाद।